हलो एवरिवन, वेल्कम टू एटिगो टेक्निकल ट्रेनिंग वीडियो आज मैं आपको एटिगो सेफटी पैनल LRS के फीचर्स, स्पेसिफिकेशन, इंस्टॉलेशन ओपरेशन, एप्लिकेशन और यूज के बारे मताँगा एटिगो सेफटी पैनल European Quality Standard पर इंडिया में ही बनाया जाता है इस सेफटी पैनल के फीचर्स को स्पेशली इंडियन एंड़ॉर्मेंट के अकोरिंग कस्टमाइज किया गया है LRS सेफटी पैनल एक वायरलेश GSM-based control unit है पैनल 80 मिटर्स नो अबस्टिकल तक का लार्ज एरिया कवर करता है पैनल में 99 addressable defense zone दिये गए है जिसमें 96 wireless sensor के साथ साथ 3 wired sensor को भी आसानी से connect किया जा सकता है पैनल में high quality lithium ion battery दी गई है जो power failure condition में भी पैनल को लगातार 8 घंटे तक on रखती है LRS safety panel radio frequency पर work करता है पैनल में RF receiver के साथ RF transmitter भी लगा हुआ है पैनल RF transmitter की वज़े से wireless siren के साथ में भी आसानी से communicate कर सकता है safety panel LRS के अंदर 1VM की anti jamming intensity दी गई है जिसकी वज़े से jammer का use करने पर भी पैनल के साथ connected sensors का इसके communication पर कोई effect नहीं पड़ता पैनल में दिया गया internal speaker, standard English voice prompt जैसे system arm, system disarm, coding completed, etc. प्रोवाइड गरता है LRS safety panel के साथ wireless door sensor, motion sensor, fire sensor, gas sensor और emergency panic button जैसे sensors को आसानी से connect किया जा सकता है safety panel LRS में चार operation mode दिये गए हैं system arm, system disarm, home arm और SOS जब system को arm किया जाता है तो इसके साथ जुड़े हुए सभी sensors activate हो जाता है जब system को disarm किया जाता है तो इसके साथ जुड़े हुए fire, gas और emergency panic button जिससे sensors को छोड़कर सभी sensors deactivate हो जाता है home arm करने पर user के entry और exit point पर लगे हुए सभी sensors activate हो जाते हैं और other sensors deactivate रहते हैं जब user को किसी भी तरीके की emergency हो तो वो SOS mood का use करके alarm trigger कर सकता है